नमशकार दोस्तों, आपका स्टॉक इजी में स्वागत है दोस्तों आज हम पिटर लिंच के टिप्स के बारे में बात करने वाले हैं कि उन्हें कैसे अपने पैसों को शेर मार्केट में इन्वेस्टमेंट किया और उन investment से उन्होंने अच्छा खासा मुनाफ़ा कमाया है उन्होंने क्या-क्या तरीकों को यूज किया है आज हम उनके बारे में बात करने वाले हैं अमेरिकी investor पीटर लिंच को निवेश की दुनिया का बड़ा खिलाड़ी माना जाता है वहाँ बड़े fund manager में शामिल है वहीं उनके निवेश की समझ का लोहा बड़े से बड़े दिगज निवेशक भी मानते हैं लिंच ने अमेरिका से ही अपनी MBA की पढ़ाई की है निवेश से कमाई हुए पैसे से ही उन्होंने अपना education पूरा किया हुआ है एक fund manager के रूप में उनकी जो काबिलियत का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि उन्होंने 1977 से 1990 तक यानि की 13 साल तक Fidelity Maglone Fund में 29 Fiziddy Counting के हिसाब से return प्राप्त किया है पिटर लिंच के निवेश की strategy को unique माना जाता है हाला कि उसका तरीका इतना आसान है कि उसे कोई भी आसानी से अपना सकता है या फिर हम उसको use कर सकते हैं उन्होंने कुछ ऐसे ही share में invest किया है जिसके बाद वो share multi beggar बन गहे हैं जैसे कि apple, takeo bell, fanny, flying tiger में निवेश के जरीए कमाई हुए पैसे से उन्होंने पढ़ाई अपनी पूरी की है अब हम बात करते हैं कि उन्होंने कौन कौन से हमें tips बताया है या फिर उन्हों कौन सी चीजों को use करके ऐसे क्या analyze करते हैं कि अपने पैसों को invest करते हैं हम उनको देखते हैं जैसे कि recognize the best companies यानि कि अच्छी कमपनियों की पहचान करें पिटर लिंच का सबसे पहला tips यह है कि आपको ये पता होना चीए कि आप कहां और क्यों निवेश कर रहे हैं जिस company पर आप आपकी निगाह रख रहे हैं देखें कि उस sector में काम करने वाली दुसरी company की तुला में उस company का production कैसा है उस company के fundamental के बारे में पता करें एक्सपर्ट से भी उसके बारे में सला मशुराब कर सकें लिंच का कहना है कि जितनी company में उनका निवेश शब से ज़्यादा सफल रहा है उनमें उन्होंने खुद की जानकारी जुटा कर ही निवेश किया है वो US company के साथ उनका पहला अनुभव था लेकिन टिप्स है हमारा diversification of these stocks यानि कि अपने stock को classified करने से आपको ये बहतर idea हो जाता है कि आप किस stock से कितना उमीद रख सकते हैं आप अपने निवेश को 6 कैटिगिरियों में classified कर सकते हैं मसलन तेजी से growth करने वाली company, slow growth करने वाली company, stalwart, sturnout और asset plan अगर आप अपने 10 shares अपने portfolio में रखते हैं उनमें से 4 fast growing और 4 turnaround और 2 stalwart होनी चाहिए स्टेटरिक से निपटने में आपको मदद होगी अगर आपने 10 share में invest किया है और उसमें से आपके 6 shares अगर अच्छे profit आपको दे रही है एक अच्छा मुनाफ़ा दे रही है और जो 4 share है आपको loss दे रही है लेकिन क्या होगा यहाँ पर आपको 6 shares में आपको एक अच्छा मुनाफ़ा मिलता रहेगा तो आपका loss वहाँ पर cover हो जाएगा तो इसलिए जब भी आप किसी shares में invest करते हैं तो आपको अगर आप किसी share में investment करना चाहते हैं और आपका investment amount 1 lakh है तो आपको अपना जो investment amount है वो एक ही share में नहीं डाल देना चाहिए आपको हर एक sector से एक अच्छी shares को उठा के उन share में डालना चाहिए ताकि अगर वोई shares जो है अगर 10 में से 6 shares चले तो भी आप मुनाफ़े में रहे आपका portfolio green रहे ना की red इसलिए आपको investment करने के लिए अपने shares में diversify करना ज़रूरी है next हमारा evaluate the company यानि की company का मुल्यकन करें इसके बाद जिस company के shares पर निगाह हो उसके value का आपको evaluate करना चाहिए जानना चाहिए क्यों company का value कैसा है आंकलं क्या बाते valuable बनाती है और आने वाले दिनों में उसकी क्या value होगी तरीका यह है कि देखें कि company अपना expense कहा कर रही है और कितना कर रही है अपने खर्चों को सीमे तो रख रही है या नहीं कि हो जादा खर्चे कर रही है जितना उनका मुनाफ़ा नहीं उससे जादा अगर खर्चे कर रही है तो वो भी company के लिए अच्छी बात नहीं है कमपनी अपने प्रोडक्ट में कितना नयापन ला रही यानि कि कमपनी अपने प्रोडक्ट में कुछ नए चीजे ला रही या नहीं अगर कमपनी अपने प्रोडक्ट को आए दिन उसके अंदर बदलाव नहीं लाएगी तो लोग उसको खरी देंगे नहीं अगर company चाहती है कि लोग उसके product को खरीदे तो उसके लिए company को अपने product में एक नई नई चीजे लाती रहनी चाहिए आपको ये देखना होगा कि company अपने product में कुछ नया पन ला रही है या नहीं समय समय पर और कीमत अपने बढ़ा रही है नहीं आपको इन सब चीजों को ध्यान देना होगा कि company क्या कर रही है जो उसका value है वो क्या है क्या आने वाले दिनों में company की value बढ़ने वाली है क्या उसके product में जो है परिवरतन वो continue ला रही है या नहीं क्या वो changes कर पा रही है कि नहीं या फिर जो उसके price है वो बढ़ पा रहे है Time to time check the company यानि कि अगर आप किसी share में investment करते हैं तो आपको shares को continue देखते रहना चाहिए नहीं कि आपको उसके अंदर पैसा डाल कि उसको भूल जाना है यानि कि निवेश करने के बाद समय समय पर अपने निवेश का आंकलन करें यानि कि analyze करते रहें उससे देखते रहें इसके लिए company के बारे में आप जरूरी जो information है वो collect करते रहें जिससे कि आपको उनका future का अंदाजा लग सके और तब आप समझ सके कि क्या आपको इसमें investment अभी करे रहना है कि नहीं या आपको अपना profit लेके निकलना है या नहीं अगर आप information लेते रहेंगे तो आपको पता चलता रहेगा कि company अच्छे performance कर रही है या नहीं अगर company अच्छे performance कर रही है तो जो आपका investment है जो share आपने लेके रखा है आप उसको hold कर सकते हैं या फिर अगर company की continue जो events आ रहे है या फिर जो result आ रहे है या फिर उस company की जो negative news आ रहे है उसके shares गिर सकता है अगर ऐसे कुछ information आ रहे हैं continue आते जा रहे हैं rumors में तो आप अपने उसे पैसे लेके निकल सकते हैं ताकि आपको दर से loss नहों तो दूस्तों किसी भी share में investment करने से पहले आपको देखना होगा कि जो company है न की एक ही stocks में और company की value के बारे पता करना होगी company की value कितनी है कि आजए जाके future में इस company की value बड़ेगी और नहीं और आपको time to time अपने shares को देखते तो दोस्तों आज के लिए में ही रुपते हैं अगर इस टॉपिक से रिलेटेड आपको कोई भी डाउट हो तो कमेंट करके ज़रूर पुछे अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरण सब्सक्राइब करें मैं आपसे जल्द मिलूगे एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ है